तो हेलो फ्रेंड मेरा नाम सुभाम आपको मेरे व्यूटीव चैनल पर सौगत दो चलिए फ्रेंड से मैं फिसया जीरू वे इंट्रेस्टिंग और नॉलेजबिल वीडियो के साथ तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग एंड इस्पेसल एंड यूसफूल होने वाली है छासकर उन टे के लिए जो कि एकटि Duty कर्ण जा रहें दीरे दीरे आपनी वीडियो नहीं बना पा रहें रहें तो तो ऐसा तो थ्यूंसी दिमाग में इसके वजह से अप लिएंग नहीं करता है चगए अचीचीवफ़ कर साद हो एक जो मयंकरता है और एक तो उनी टिक्टॉकर्स के लिए आज ये वीडियो वर्दान होने वाली अगर आपने इस वीडियो को लास्ट दिख लिया तो आप चाहे जितने कालिक लूटे हो आप कितना भी गंदे दिखते हो आपका सकल कितनी भी खराब हो मैं आपको एक ऐसी स्पेशल चीट बताने वाल कि टिक्टॉक वीडियो में मैं साफ साफ कहना चाहता हूं कि आप चाहे जितना खराब दिखते हों आपने इस वीडियो को देख लिया तो मैं लाइफ प्रूप यहां देने वाला हूं कि आप भी अच्छे दिखने लगों कि टिक्टॉक वीडियो में और आपकी भी एक्ट करेंगे तो आपको खुद लगया कि हाँ मेरा चेरा पहले से कितना अच्छा हो गया इन वीडियो में तो चलता मुबाइल स्कीन की तरफ चलने से पहले वीडियो को एक लाइक करके आप हमारे मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प् फिर भी आप टिक टॉक वीडियो से बनाएंगे तो काफी अच्छी वीडियो आपकी निखर के आने वाली हैं आपका कॉंफिडेंस हाई होना चाहिए बस अब मैं आपको यहां पर लाइप प्रूब देने वाला हूं इसलिए मैं आप लाइप रूमें आपको दोनों इफे आउंगा कि अभी मेरा फेस नॉर्मल कैमरे में कैसा दिख रहा है और तो दुस्तु बस आपको यहां पर वीडियो को लाज तक दिखना है और फिर आप खुद टॉक वीडियो बनाएंगे तो उस एफेक्स को आप करेंगे तो आपको भी लगेगा कि हाम आने बिल्कुल तो आप देख सकते नॉर्मल फेस ऐसा दिख रहा है और यहां पर बिल्कुल भी ज्यादा को आपको खाशी नहीं दिख रही अब मैं आपको चलता हूं लेकर टिक टॉक की तरफ वहां पर मेरा यही फेस ना कि मैं आपको वाक्स नहीं करने जा रहा हूं यही डारेक्ट फेस वहां पर कैसा दिख रहा है कैम आप्ने के टॉक टॉक की तरफ यहां सबसे पहले इसको मैं कैमरे को हाटा देता हूँ और यह मैंने टिक टॉक ऐप्लीकेशन यहां पर खोलता छो फ्रृटर में हैं पब यहां पर आको यहां पर ञदो पर 이टो फिलटर लगा हुट पर जो मैं फिल्टर जो मैं आपको इफट बताने वाला वह काफी यहां पर अच्छा लगेगा अभी आप आप नॉर्मल देखी स्क्रीन पर आ चुके अभी आपको जश्ट करना क्या मैं आपको बता दूँ आपको इस पेसल वाला इफट डालने के लिए आपको यह नीचे द अपने फियरवेट में इसको सेट करके रखा हुआ है तो मैं आपको क्लिक करके यहां पर दिखाता हूं जैसे मैं यह ने नॉर्मल यह नहीं यूज किया रहा है और जैसे यहां पर उपको दिखेंड की यहां पर ऊपिरसे तो अब आप देख सकते हैं कि आपको जल्दी कोई नहीं बताएगा आप ये इफेक्ट यूज़ करेंगे तो आपको काफी ज्यादा यहां पर दिखने वाला है बिल्कुल नया लूक अभी मैं आपको फेस वास करके आता फिर नॉर्मल कैमरे में और यहां पर दिखाता हूं क किशना फेस वास करके तो फिर आपको दोनों जगाँ पर दिखाता हूं कि अब कितना यहां पर अंतर आया हुआ है अब मैं यहां पर face wash करके आ चुका हूँ तो आपसाद आपको उतना अंतर नहीं दिखेगा क्योंकि normal camera में भी अच्छी photo आने वाली है और effect के साथ तो और अच्छी आने वाली है तो यहां मैं सबसे पहले normal camera खोलेता हूँ अब यहां पर आप दखिएगा कि देखिए पहले से ज्यादा थोड़ा लुक्स ही हुआ है बस यहां पर थोड़ा से darkness आ रही हो Eins कमी है अब यहांपर पाइले से ज़्याद लूख वहां पर देखते हैं कि जो आपको दिखा और इसके तो यहां पर चलता हूं मैं सबसे पहले को काट देता हूं और यहां पर टिक तोग पर इस एफेट को फाइंड कर सकते हैं अब यहां पर नॉर्मल देख सकते हैं आप ऐसी फोटो आ रही है और यहां पर मेरी देखिए फेर्वेट लिस्ट में यह आला तीसरे नंबर वाला है इसको आपको क्लिक करना है अब आप देखिए अब आपको एक अलग सा चेहर दुका रहा है और यहां पर काफी ज्यादा यह इफेक्ट बेटर काम करता है आप लोगों के लिए मेरे लिए तो कोई जरूबर नहीं मैं ऐसे वीडियो बना सकता हूं मेरा फेस्ट काफी ठीक है पर आप लोग अगर नहीं सही दिखते हैं टिक टॉक पर आपको थोड़ा स सही आपका काम आई आपका यह इफेक्ट काम कर रहा है तो दोस्तों जाकर वीडियो के लाइक के बटन को दबा कर रखिए वहां पर मेरी मोटिवेशन बढ़ती है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस के लिए जिससे आने वाली इंट्रेश्टी वीडियो यूज करिएगा कहीं बनाईएगा तो सबसे ज़्यादा लाइटनिंग का ध्यान किएगा आपकी फेस पर जितनी ज़्यादा लाइटनिंग होगी उतने ज्यादा यह इफेक्ट अच्छे से काम करेगा यहाप अगर आपने लाइटनिंग थोड़ी से डिम कर दी तो देख दीजे यह इफेक्ट उतना सा काम अच्छा नहीं करेगा पर अगर आपने लाइटनिंग बराबर रखी है तो यहाँ पर आपका फेस विल्कुल गलो करके आने वाला है अभी आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे में लाइटनिंग देखे कि कम करूंगा तो यहाँ पर देख